गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, welcome to our channel Udaan sapno ki। आज हम करेंगे क्लास सिक्स की गणित की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर थर्टी, जो कि आपके लिए इक्कीस जनवरी की है। प्रायोगिक ज्यामिति हम कर रहे थे लंब रेखाएं, आज हम करेंगे। देखिए, दो प्रतिच्छेदी रेखाएं जिनके बीच का कोण समकोण होता है, यानी कि नब्बे डिग्री का होता है, उन्हें लंब रेखाएं कहते हैं। जैसे पुस्तक का एक कोना, देखिए ये दो लाइन है और ये नब्बे डिग्री का कोण बना रही हैं, तो हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे लंब रेखाएं। ठीक है, लंब मतलब 90 डिग्री का एंगल। रूलर और सेट स्क्वायर से कैसे बनाते हैं, देखिए कोई भी लाइन ड्रॉ कर दिया हमने, उस पर कोई पॉइंट ले लिया पी, अब हमने इस पर ये सेट स्क्वायर रख दिया और एक ये पॉइंट लेके इसको इससे लाइन को मिला दिया, तो ये हमारे क्या बन गई, लंब बन गई। इसके अलावा आप प्रकार से भी कर सकते हैं, प्रकार और स्केल से कैसे कर सकते हैं, कोई भी लाइन ड्रॉ करी, उस पर मैंने पॉइंट ले लिया पी, ठीक है, और प्रकार को खोलिए और एक ऐसे चाप लगाएंगे, फिर प्रकार को थोड़ा और ज़्यादा खोल के ए पॉइंट पे रख के एक चाप यहाँ और बी पे रख के एक चाप यहाँ, इसको आप ऐसे सीधा खींच दीजिए, तो ये आपका क्या हो जाएगा, क्यू पी जो है ये आपकी लंब हो जाएगी, किस पे, रेखा एल पे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक छः सेंटीमीटर रेखाखंड खींचना है, छः सेंटीमीटर का रेखाखंड खींच दीजिए, इस पर कोई बिंदु एम कीजिए, एम हमने यहाँ ले लिया, एम ले लिया, एम से होकर ए बी पर एक लंब रूलर और प्रकार द्वारा कीजिए। देखिए इस पर आप यहाँ रखेंगे, यहाँ प्रकार और एक यहाँ, यहाँ रखेंगे, एक कट यहाँ, एक कट यहाँ, इसको मिलाएंगे, क्योंकि इन्होंने बोला है एम से होते हुए जानी चाहिए। ठीक है, तो ये ए बी हो गया। सेकेंड में क्या बोला है, आठ सेंटीमीटर रेखाखंड खींचे और इस पर कोई बिंदु एस ले। ठीक है, आठ सेंटीमीटर खींच ले लिया हमने, इससे बिंदु हमने ले लिया, एस ले लिया, अंकित कीजिए। अब हमें इसे किस पे बना, किससे बनाना है, एक लंब रूलर और सेट, रूलर और सेट स्क्वायर से बनाना है ये हमें। ठीक है, तो ये फर्स्ट वाला जो था वो तो सिर्फ रूलर से था और ये हमारा सेट स्क्वायर से, तो इसमें तो हमें कुछ करना ही नहीं है। यहाँ पे वो सेट स्क्वायर रखिए, लाइन सीधी ड्रॉ कर दीजिए। ठीक है, एस से होकर सी डी, सी और डी, ऐसे ही हम इधर भी रख सकते हैं, तो एक यहाँ हो जाएगा, तो ये सीधे हो जाएगा। एस से होकर जाते हुए बोला है उन्होंने, इसलिए तो ये सी और ये हो गया डी। तो मैंने सॉल्व किया हुआ है, चलिए हम देख लेते हैं इनके आंसर्स भी, आपको तब एकदम क्लियर हो जाएगा।
देखिए जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपको क्या करना है, छः सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करनी है, उस पर पॉइंट लेना है एम और ए बी उस पर परपेंडिकुलर बनाना है, यानी कि आपको तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये प्रकार और स्केल दोनों की हेल्प से करना है, यानी कि रूलर और कंपास दोनों की हेल्प से करना है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप छः सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, तो हम यहाँ से छः सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये हमारा हो गया सिक्स सेंटीमीटर। ठीक है, ये हमारा हो गया सिक्स सेंटीमीटर। इस पे इन्होंने बोला है कोई पॉइंट लेना है एम, मैं कहीं भी कोई पॉइंट ले लेती हूँ एम। ठीक है, इससे आपको क्या करना है, सर्कल बनाना है, सेमी सर्कल, जो भी आपने पॉइंट लिया है, मैंने एम पॉइंट लिया है, ये देखिए बन गया सेमी सर्कल। अब आपको क्या करना है, इसको थोड़ा और ओपन करना है कंपास को इस वाले पॉइंट पे। यहाँ पे आप इसको मैं एक्स वाई नाम ही दे देती हूँ, ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, ठीक है। इसको बिना हिलाए वाई पे रखिए और एक आर्क यहाँ और एक एक्स पे रखिए, एक आर्क यहाँ। जब आप इसको बिल्कुल स्ट्रेट इसको ड्रॉ करेंगे तो ये इस पे बिल्कुल इस पॉइंट से आएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बन गया, ठीक है। लेकिन अब आपको क्या करना है, इन्होंने बोला है कि ये जो पॉइंट नाम है इसको ए बी देना है, यहाँ मैंने ए दे दिया। अब आप देखिए बी कैसे देंगे, बी हम इसको तो नहीं दे सकते, इन्होंने तो कहा यहाँ पॉइंट एम लेना है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा और लेके जाएंगे नीचे तक, ठीक है। ये ले लिया, तो हम इस पे अब यहाँ नीचे नाम लिख सकते हैं बी, कहीं भी किसी भी पॉइंट पे। तो ये ए बी हो गया हमारा जो पॉइंट एम से पास होके जा रहा है, ठीक है। तो ये मैंने आपको इतना एक्स्ट्रा बताया है, एक्स्ट्रा क्या, क्योंकि उन्होंने बोला ही कुछ ऐसा है, कंफ्यूजन सा है थोड़ा। अगर वो बोलते हैं कि एम पॉइंट से पास होके जा रहा है तो हमें वही इसको थोड़ा और नीचे तक स्ट्रेट ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। एट सेंटीमीटर लेना है, उस पर पॉइंट एस लेना है, सी डी उसका नाम रखना है और रूलर और सेट स्क्वायर से बनाना है। तो, तो बहुत ही ईजी है। इसमें देखिए सबसे पहले हमें लाइन ड्रॉ करनी है एट सेंटीमीटर की, तो मैं एट सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर देती हूँ। एट सेंटीमीटर यहाँ से लेके ये मेरा एट सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। ये है मेरा एट सेंटीमीटर। अब इन्होंने क्या कहा है, यहाँ की कोई भी पॉइंट लेना एस, ठीक है, मैं कहीं भी पॉइंट ले लेती हूँ एस। ऐसा कुछ नहीं है कि बिल्कुल इस लाइन के मिडल में भी लेना है, आप कहीं भी ले सकते हैं। परपेंडिकुलर का मतलब है कि बस उस पर 90 डिग्री का एंगल बने, कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं इसको यहाँ भी ले सकती थी। तो ऐसा मत सोचना कि बीच में लेना है या बिल्कुल एग्जैक्ट बीच में लेना है, ना आपके लेना है, मेजर करके लेना है, कहीं भी ले लीजिए। पॉइंट ले लिया, बस अब आपको क्या करना है, सेट स्क्वायर उठाओ, ये 90 डिग्री का ही होता है, ये प्रॉपर ऐसे इसको इससे कॉर्नर को इससे मिलाइए और कहीं भी कोई पॉइंट ले लीजिए, ये लाइन ड्रॉ कर दीजिए, ठीक है। तो वो ज़्यादा ऊपर तक हो गई। आपको पॉइंट उन्होंने नाम बोला है सी डी, तो यहाँ सी हो गया, लेकिन अब मैं डी कहाँ लिखूँ भाई, हमारे पास तो एस है। तो मैं क्या करती हूँ, इसको थोड़ा और नीचे तक इसको बढ़ा देती हूँ, तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया डी, ठीक है। तो ये क्या है, 90 डिग्री का एंगल बन गया, तो ये परपेंडिकुलर आपका ड्रॉ हो गया। यहाँ भी ये क्या है आपका 90 डिग्री का एंगल बन गया। I hope आपको क्लियर हो गई होगा, दोनों क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। मैंने अपनी तरफ से बेस्ट कोशिश की है समझाने की। तो यहाँ आपकी वर्कशीट ख़त्म होती है। I hope ये आपको क्लियर समझ में आ रहा हो। ये थोड़ा मैंने लाइट है, मैं इसको डार्क कर देती हूँ, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ वर्कशीट ख़त्म हो गई आपकी। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.